हेलो फ्रेंट स्वागत आपका study hack channel पर जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की series चल लिए जिसमें हम बाप करते है vocab की एक तर्म basic labels अगर आप new हो आपको कुछ भी नहीं आता आपको vocab समझ नहीं आता फिर भी आप इसको बड़ी असानी से सिख सकते हो क्योंकि हम इसमें यूज करते है mnemonics technique जिसको आपने बहुत जगा पढ़ा हुआ और इसके साथ खास क्या करते है picture technique का भी यूज करते हूं और कहीं कहीं पर मैं आपको किसी incident से relate करके आपको चीजे बताता हूं तैकि जब आप exam में जाओ जब आपको question दिखेगा और OWS के idioms and phrases के या फिर antosino दिखेगा तो आपको अचानक सा strike करेगा कि सानने इस incident से इस picture से इस निमोनिक से इसको यह बताया था इसका answer यह होना चाहिए तो आपकी चीजे गलत नहीं होगी आप असानी sensor कर पाओगे और अपने number को secure कर लोगे ठीक है तो अभी तक हमारी 31 class हो चुकी है अगर आप अभी निउ हो तो आप previous classes जरूर देखें और आज हमारा episode 32 आप यूँ कह सबता हो कि हमारा class 32 है ठीक है तो हम इसका practice भी करते हैं जो परते हैं वह कैब तो उसका practice भी जरूर यह है तो practice हम किस से करते है previous year questions से ताकि आपको previous year question अलग से त्यार करने की क जरूरत ना पाड़े ठीक है और हमारी एक class डेली 5 पीम पर होती है Monday to Friday और Saturday special class होती है जो आप comment में करते हो जिस भी topic पर मैं उस पर class लाता हूं ठीक है और सिर्फ vocabulary ने English grammar भी बहुत important होता है English के लिए किसी भी exam के लिए तो मैं उसको भी discuss करता हूँ अपने class की बीच में एक part रखता हूँ ठीक है जहां पर important English के grammar rules discuss करता हूँ तो बने रही है हमारे class के साथ सुरू से last तक और जानी कि कौन से rules discuss होंगे हमने काफी rules discuss कर लिए जो की exam में adjective पूछे जाते हैं ठीक है तो चलिए बिना dairy के class को सुरू करते हैं तो जैसा कि आप हमारे class के साथ जूरे लास्ट में एक question answer session होता है जहां पर मैं आपको homework भी देता हूँ ठीक है question answer session के बाद तो आपको homework के answer करने पड़ते हैं तो अगर आप answer कर पाता हो एक limited time frame में तो मैं आपके comment अगले दिन include करता हूँ ठीक है तो last class homework answer दिया है अंजली ने ठीक है इन्होंने एक दम सही answer दिया ठीक है और मैं इस word को आगे discuss करूँगा मैं यह करता हूँ जो भी homework देता हूँ उसको अगले दिन include कर लेता हूँ ताकि बरहीं असानी से और easy way में आपको समझा सके ठीक है इसका जी को class अच्छी लगती है तो आप अपने दोस्तों में share करें उन बच्चों के साथ share करें ज ठीक है सीटाडेल मतलब होता गड़ ठीक है fortress castle tower ठीक है अपने सीटाडेल पढ़ा होगा अगर आपने history पढ़ी होगी ठीक है इंडियस वैली civilization उसमें सीटाडेल तो सीटाडेल मुक्ता वह जगह होता है जो भी किसी भी सहर में या वी किसी इलाक्त में सबसे उंची जगह हो सबसे अची जगह हो तो जो उंची जगह होगी वहीं पहले हम क्या करें अपने बनागे है चावर बनाना वह ताकि हम पूरे क्या कर साके अपने सारे सहर को एक साथ देख पाए अपने area को देख पाए जो किल्हेज़े बंद area उन्हें देख पाए तो सीटाडेल मतलब यह ह सिटाडेल बन वाए हैं देख पार हैं कितना मस्त सिटाडेल है फॉट्रेस है ठीक है चलिए नेक्स्ट बात करते हैं आई होप आपको चीजे क्लियर हो गई हो गई हुई तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट बात करते हैं में इसके लिए न हमारे लोग ऐसने के लिए कब पी अपने लोगों मतल्क याद रहने के लिए कि भी कि अपने लोगों को सांधdessus likely के रहे हैं कब दिक्तो कोलहाल मचा है तब ठीक है तो अपरोड कोमोशन आउट क्राइज यह सब क्या इसकी सिनोनीम्स है ठीक है आप देख पा रहे हुए यहाँ पर कैसा सब एक अबाज में नाइरे लगा रहे हैं तो क्या हो गए हैं पर कोलहाल मच जाए ठीक है इसके अंट जो वर्ड है वो है क्लैस ठीक है हमारा next वर्ड क्या है क्लैस मतलब क्या होता है पकर ठीक है catch grip hold यह सबक्याइ質 के सिरो नीम है क्लैस्प ऐसी याद अटखना है अपको चुब करते होता होता है ठीक है तुछ उसमें इस लगा है जो क्लैप के बीच में इस लग गया है स्ट्रॉंगंम्टिंग हो गया ज्यों तो डेंब देंगे एक तग लेवर मतलब इस नहीं हो जैंगा है जाए थीच पा रहा रहा है एक ठीक है किसी चीज को छोड़ देना या डीला करना यह सब हो जाएगा इसके एंटोनिम्स ठीक है आपको चीज़े किलियर हो गए होगी तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट बात कर लेतें नेक्स्ट वाट है क्लेमेंट क्लेमेंट मतलब होता है दयालू माइल्ड मर्सीफूल ले ठ परतन है तो मैं इसके साथ इसको देखके नवसीषको देखके हऊ सुट को छीज़े चलीयर हो घए है यह भूपको चीजे किलियर हो अगे बढ़ते हैं नेक्स्ट वड वर्ड बात Depression क्लाइमेश कैसे उसको जो ने सब्सक्राइब होता है इसके बॉर्टेंट नादिक अब बोकाइब जो तल में horse ठीक है, bottom मतलब थल होता है, नाजी सबसे नीचा point होता है, ठीक है, I hope आपको चीजे clear हो गए योगी, तो next बात कर लेते हैं, जैसा कि आपको पता कि next हमारा OWS का session होता है, one word subscription का, ठीक है, इसमें जो आज का OWS वो है biography, ठीक है, biography मतलब बता है जिवनी, the story of person's life written by somebody else, ठीक है, biography म होता है, जो आपके बारे में तो लिखे, लेकिन आप खुद नहीं लिखो, ठीक है, किसी person के life के बारे में होता है, लेकिन person खुद नहीं लिखता है, कोई और वेक्ती लिखता है, तो उसको बोलते है biography, ठीक है, और आप खुद लिखते हो, auto self से, तो होता हो autobiography, ठीक है, तो ठीक है जीवित या जीनित जीनित जो भी हो तो जीवित उत्तकों की जान से रख लो ठीक है या जीनित उत्तकों की जान ठीक है जीनित उत्तकों की जान तो the removal of tissue from the body of somebody who is ill and its examination in order to find out more about the disease ठीक है और कोई भी बैखती है ठीक है अगर वो बीमार है तो उसके body में से tissue की हम जाज करते हैं ठीक है tissue को या तो remove करते हैं ठीक है या फिर उसकी जान करते हैं और बीमारी का करन पता करते हैं कि आखिर ये disease से हुई कैसे ठीक है इसका ilaj क्या होगा ठीक है उसकी examine करते हैं तो वही होता है biopsy जीवित उत्तकों की जान या जीनित उत्तकों की जान ठ ठीक है नेक्स्ट बात कर लेते हैं अब देख पारे होगे यहां इस फीगर से कैसे इसे कुछ सोर थ्रोट या फिर कोई थाइरोइड के प्रोब्लम हो गई है तो इसके यहां से क्या कर रहा है टीसू निकालना ठीक है और इस टीसू की जाच करेगा कि इनिफेक्शन कैसे बड़ी डीटेल में पर देलेंगे नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट बिजार मतलब क्या होता है विचित ठीक है वेरी एस्ट्रेंज और अनियूजबल ठीक है अब इसको देख पारेंगे इसका ड्रेस देखो कैसा है बहुत ही अजीब ठीक है तो बिजार ड्रेस और यह लड़की खुद देखने में लड़की है या लड़का बड़ी अजीब लग रहे है बड़ी कन्फ्यूजन है ठीक है तो यह है बिजार मतलब विचित ठीक है आई होप आपको चीज़े क्लियर हो गई हो तो आगे बात करते हैं नेक्स्ट है ब्लैस्फेमी मतलब होता है इस स्पीकिंग इर्रेलेवेंटली अबाउट सैक्रेथी या फिर कोई भी पवित्र चीज है उसके बारे में गलत गलत बोलना यही कहलाता है ब्लैस्फेमी ठीक है तो ब्लैस्फेमी आपको पता चल गए कि इस बर की निंदा करना है ठीक है देख पारोंगे इसके मूँ पे टे सैक्रिलेज प्रोफैनीटी ठीक है आपको चीज़े किलियर हो गई होगी तो आगे बढ़ते हैं निक्ठे बोर बोर मतलब क्या है डच या डच वंस नहीं ठीक है तो आप ऐसे यहाद रखना कि कोई डच या डच वाली भासा में साथ अफ्रीकन भासा में बोलेगा तो आप पर्षन अप अफ्रिकन डच डिसेंट ठीक है ऐसा वाक्ति जो साफ अफ्रिका से बिलों कर तो डच के वंस के होंगे उन्हें बोलते हैं देख पाई होंगे आप इन्हें पिक्चर से यह सब दच के वंस हैं ठीक है नेक्स बाट करते आप नेक्स जासा कि आपको पता है paralyze और कोई आपको चाकू की नोख कोई बीं चीज कर भासे आड़ा एक और Celt फर पर ड्राब कर लेते सब आपको क som var लौख से को सब अली पर इसके कृठ होते हैं dus Japan एड्रों सबंस्कूर कीं लोगते हैं तो इसी को बोलते हैं एक दूसरे के फ्रोट के पास हो ठीक है आई वोप आपको चीजे क्लियर हो गई होगी आप पिक्चर से क्लियर कर सकते हो तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट बात कर लेते हैं नेक्स्ट है एट लार्ज मतलब क्या है भागा हुआ अपरादी ठीक है एट लार्ज मतलब अगर मान लोग कि किसी पर बहुत ज्यादा एक हजार डॉलर का इनाम हो तो वह क्या होगा कैसा क्रिमनल होगा वह भाग गया होगा क्रिमनल ठीक है बहु उस पर हम इनाम रख देते हैं ठीक है? तो large से यादर को बहुत ज़्यादा क्या है? बहुत ज़्यादा परे अनाम AT-LARGE मतलब क्या होगा? भागा हुआ अपराधी. और criminal escaped or is not yet. ऐसा criminal जो भाग गया हो या अभी तक पक्रान नहीं अगया हो उसी को बोलते है एक लार्ड ठीक है लार्ड से यादर को कि बहुत huge amount पर उस पर bounty है ठीक है तो मतलब क्या वो criminal भागा हुआ है या अभी तक capture नहीं हुआ है ठीक है अगे आपको चीज़े clear हो गई हुए तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट है अट लॉगर सेड मतलब क्या है और समती के कारण हिंसक विवाद ठीक है इन conflict with someone to disagree strongly ठीक है अट लॉगर सेड का मतलब है कि आपका किछे से विवाद हो जाए ठीक है इस मुद्धे पर अगर आप उससे सहमत नहीं हो आपको वह चीज़ बता रहा है लेकिन आप उ ठीक है चलिए आयोप आपको चीज़े किलियर हो गई होगी तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट है एट लूजी मतलब क्या है अनिश्चित इस्तिती में ठीक है और कोई भी इंड लूज होगा ठीक है कोई बी अन्तिम छोड़ हो अगर वह लूज हो ठीक है आप उसको टाइट नहीं कर पा तो क्या होते है आप अनिश्चित इस्तिति में चले जातो हो इसन्सेटी में चले जा तो मतलब आपको पास कोई काम ही ही नहीं है तो खीक है इन आन्सर्टेन सीट्यूऐसन विदाउट एन्युर्थ अब ऐससे सिच्विशन में चले तो कि end कर दे तभी तो आपका चीज complete होता है कोई वर्क हो जब तक end नहीं करोगे वह complete नहीं होता है लेकिन end ही आपका lose हो जाए ठीक है कहीं चला जाए आप end तक पहुंची नहीं पाओ तो क्या होगा वह uncertain situation हो जागा ठीक है ठीक है तो इसी को बोलते at losing मतलब in an uncertain situation without अनिस्चित इस्थिती में ठीक है आपको चीजे clear हो गई होगी होगी तो आगे बढ़ते हैं next बात करते हैं next जैसा कि आपको पता है आप हमारे class से जूरे होंगे तो एक Pandora box होता है जिसे हम open करते हैं तो उसमें से क्या निकलता है अगर आप new है तो मैं बता दूँ की जब Pandora box open होता है तो उसमें से 100 golden rules निकलते हैं किस चीज के rules तो English grammar के ठीक है इसका help हमें मिलता है इरा detection के question में और sentence improvement के question में ठीक है इसके help से हम इरा detection प्रैक्टिस कर लेता हो तो आप वो चीज़ें ज्यादा लंबे समय तक याद होता और clear भी हो जाती है तो rule कह क्या रहा है चलिए जानते क्या क्या रहा है और वर्ब वें प्रिपोजीशन मस्ट भी धजिन है ठीक है और कहीं पे कोई preposition हो ठीक है कोई preposition हो ठीक है उसके बा जरन में नहीं है तो वो sentence गलत है ठीक है चलिए एक्जांपल से देखते है दे बेर पनिस्ट फॉर कम लेट ठीक है फॉर देख पार हो गए यहाँ पर प्रिपोजीशन है उसके बाद मैंने क्या कि प्रिपोजीशन के बाद जो वर्ब है वो किसमें हो जरन में हो मतलब क्या हो आई एंजी फॉर्म में हो ठीक है तो यह गलत हो तो सही sentence क्या है दे वेर पनिस्ट फॉर कमिन लेट ठीक है तो यह सही sentence है तो आप चीज़े याद रखना है कि जहां पर भी आपको प्रिपोजीशन दीक है उसके पाद जो भरब आ रहा है ठीक है प्रिपोजीशन के ठीक है तो question answer का session होता है तो CGL 9 December के हमने shift 3 तक कर लिया था आज हम shift 4 की बात करेंगे ठीक है तो पहला question आपको idiom बताना इस idiom का मतलब होता है तो इसी के साथ time up हो गया है ठीक है आई होप आप सभी लोग ने सही सही अंसर कर दिया होगा अगर नहीं किया होगा ठीक है तो मैं बता दू कि इसका जो correct EDM का मतलब होता है वो क्या होता है face the music का मतलब होता है to accept unpleasant consequences ठीक है अगर आप music face करोगे मतलब आपने कुछ गलती की है ठीक है unpleasant उसके परिनाम सवरुप आप उसको accept करोगे ठीक है face the music मतलब यह होता है to accept unpleasant consequences आई होप आपको चीज़े क्लियर हो गई होगी तो आगे बढ़ते यह idiom sse ने बहुत पार पूछा है ठीक है बार-बार repeat होता है तो अप इसको important मान सकतो हो यह आज आते हैं ठीक है चले next बात करते है नेक्स्ट आपको एंट्रोनिम से बताने एक्वेजीशन का ठीक है चार ओप्सन है दस सेकेंड मिलेंगे enthusiasm demoralize surprise loss फटा-फट एंसर करेंग सभी लोग कमेंट में एंसर करेंगे आफ आप सभी लोगों ने एंसर कर दिया वह आपका time-up हो चुका है और आप सभी ने सभी सटब कर दिया है एंट्रोनिम तो एक्वेजीशन का जो सही सही एंट्रोनिम्स होगा वो क्या होजागा लॉस ठीक है अधीगरहन मतलब क्या हो होगा acquire ठीक है earnings प्राप्त करते हो ठीक है तो इसका अपोजिट हो जागा लौस मतलब कहाता तक घाटा यह आपको कोई भी चीज लौस हो जाए डेफिसीट हो जाए ठीक है धाटा लग जाए अप प्राप्ती नहीं कर पार रहो लूज हो जाए ठीक है लूजिंग वोल सकते हो आप इसको lost, losing, damage हो जाए कोई भी चीज तब भी घाटा लगता है ठीक है अब इन्थुजाज मतलब क्या होता है इन्थुजाज मैंने आपको बहुत बार बता रखा है उस्सा ठीक है उस्सा जील ठीक है जील और क्या बता है था गश्ट ये सब मैंने आपको बता रखा है प्रीवेस क्लास में ये दो-तीन वार दिस्कास हो चुका है ठीक है दीमोरालाइज मतलब क्या होता है ठीक है किसी के किसी को आप देमोर्लाइज कर देतो हो घ्तुसाहित कर देतो अप उसको डिप्रेशर में डाल सकते हो ठीक है wykor ढेखें कर देतो मैं दिखते हो दित्यों आपके तो यह सब क्या है इसाथ कुनивать ४ मुण इसके सुच्प्राइज आपको पता है यह बहुत ही इजी वर्ड है बहुत बार पूछा जा चुका है एंटोसीनों में आप सभी लोग ने अंसर कर दिया होगा आपके टाइम भी अप हो गया है ठीक है और यह बहुत इजी था तो आप सभी लोग तो ने साही सब दिया होगा और यहा लास्टिंग मतलब क्या होता है इसकर सिनोनिम से इंटर्णल यो की अनन्तकाल तक्राइए ठीक है तो जिसका आंट नौ ठेक है इंड्रेश बोल सकतो तो ठीक है आल वेज बोल सकतो हुआ है तो आप सभीको इसका इन्टोनेंस पता ही चल गया हो तो इसका जो साही इन्टोनेंस है वह है ट्रांजेंट्ट बतलब क्या होता है छानिक momentary fleeting तो होता momentary ठीक है momentary जो छन भर के लिए हो ठीक है या फिर fleeting यह सब क्या है इसके synonyms है ठीक है fatuous मतलब क्या होता है fatuous मतलब होता मुर्क क्या होता है मुर्क को ठीक है fatuous किसे का ते मुर्क को ठीक है silly बोल चाहतो और dumb बोल सकतो इस्टूपीड बोल सकतो यह मैंने आपको करा रखा मुर्क के लिए ठीक है silly इस टूपीड यह सब eternal मतलब क्या होता है eternal अभी बताये है ever lasting किया है how he Misled मतलब क्रदा गुम्राह करना आपको ठीक है आपको को घम्राह कर ठीक है यह इसके snowites चीजे क्लियर हो गई तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट बात कर लेते हैं, नेक्स्ट आपको इस इडियम का मतलब बताने, इडियम क्या है, लूज यूर मार्वल, चार अपसे ने, मैं स्टोरी बताता हूं कि बच्पन में आप लोगोंने मार्वल से खिला होगा, आपने 10 रुपए के मार्वल खर दे, 20-25 और ऐसा हुआ कि आपके सारे मार्वल खो गए, घुम हो गए, तो क्या हो जाता है, फिर आप क्या हो जाते हैं, पागल हो जाते हैं, ठीक है, इसका वह हैं, मार्वल कहीं लिए, हमारे मार्वल खो गए, तो क्या हो जाता हैं, पागल हो जाते हैं, ठीक है, चलिए, बात कर लेते हैं, नेक्स्ट आपको ONE wड सब्सुट बताना इस ग्रूप अ वर्ड के लिए, ठीक है, पहले मैं वर्ड्स पर लेता हूं, फिर आपको टाइम ठीक है चलिए आपको दस सेकेंड मिलते हैं इसके लिए मिस एंथ्रॉपिस्ट हुमेन मेंगनेनिमस फिलैंथ्रॉपिस्ट ठीक है आप सभी लोग ने एंसर कर दिया होगा बहुत इजी है यह बहुत बार पूछा जा चुका है आपने बहुत बार देखा होगा एससी में यह वाँ व्ए बहुत बार आया है हर भास में नहीं मिस एंथ्रॉपिस्ट है यह समय आगे क्लास में गाओंगा जब एम सीरी जाएगी तब तब तक धैर बना के रखें ठीक है ज़लिए आगे बात कर लेतें नेक्स्कॉस्ट आपको सिनोनिम्स बाता आना है हुडविंग का ठीक है चार ओप्षन है कोर्स डिसीवड थ्रेटेंड मिस्काइड़ फटा-फट एंसर किजेगा हो सकता आपके लिए नया वाड हो तो आप आप एलिमिनेशन टेकनिक यूज कर सकते हैं तो कर लो बेलेंड गुट ठीक है आप सभी लोग ने अंसर कर दिया होगा और आपका ठाइम भी अप हो चुका है तो हुडविंग का जो सही सिनोनिम्स है वह क्या हो जागा डिसीवड हुडविंग मतलब क्या होता है धोखा देन ठीक है तो इसको बोल सकते हैं स्पूफ मतलब क्या होता है मजबूर क्या होगा मजबूर किसी बीचीज के लिए मजबूर हो जाते हैं तो इसको बोलते हैं को ठीक है कि अब मजबूर कब होते हो आपको कोई मजबूर कब करता जवागर करता है ठीक है कंपेल या पूस करता है तो अप यह फितेस धक कर Roth將 आगे जाने के लिए मजबूर हो जाते हो ठीक है को सब्सक्राइब को पताएं धंकाया थ buffalo करना पत्भरस्थ करने या घुमराह करने चले लें अभीनेय। ॐटोas行uinta पह। corner core bottom ठीक है आप elimination method use कर सकते हो यहाँ पर और यह apex बहुत बार पूछा जा चुका आप बहुत ही यह जिए I hope यह सभी का सही होगा सभी ने सही से answer कर दिया होगा आप लोग के लिए दो से तीन सेकेंड काफी ताई से answer करने के यह ठीक है तो the record appearance मतलब क्यों होता है चोटी सीखर डhm bitches SUMMIT फि dess próxim somehow it थीक बोल सकते हो थीक और टोप बोल सकते हो और टिप बोल सकते हो थीक और क्या बोल सकतो ब्रेड बोल सकतो यो आनत्रिप भाग होता वही को devo बहुता है और क्या 1945 सकता आप परृटम सभी होता तो पेडेंट भी वह सकते हैं और क्या हो सकता है पीरेंटम इसके क्या है थैंप टीक है यह है यह एक है यह फधर बड़ेफ पूरा ही थिक आपको होंबर्क है होंबर्क मिला है वो डबलीएस बताने है इसके लिए वन हूं डज नाट फॉलो दा यूजवल रूल्स आफ सोचल लाइफ बहुत ही इजी है मैं आपको डिसकस कर बाद चुका हूं प्रीवेस क्लास में जब को सेंसर डिसकस किया हूं तो ठीक है तो आपको कब से किमेंट के कमेंट परता हूं ठीक है बाद में भी करते हो तो साही से एंसर करता थो तो आजके लिए बस इतना ही आज का क्लास आपको कैसा लग आ笔र करके हमें जरूर से जरूर बताए अपने स्कूर करें कि आपको सैयर करें और सब्सक्राइब करदें कर लाइक करके तो अपने कॉंटेन चाहते कम समय में यहाभी ब te Lauren Key przep और अब संद सामaren alerts करपाएं ज्यादा समय तो जैता कि मैं वादा करता हूँ कि हमारी क्लास 25-30 मियट के अंदर समप्त हो जाती है तो आप देख पारेंगे कि हाड़ी आपके फोन में अभी 28 मियट हुआ होगा ठीक है तो आप लोगों को पता है मैं टाइम का पक्का हूँ तो 28 मियट हुआ होगा तो कम समय में मैंने नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लाओंगा ठीक है तब तक के लिए जय हिंद जय भारत टेक क्या है